हेलो गाइस, आपका मेरे चैनल स्मार्ट स्टडी में स्वागत है। आज हम शिक्षा निदेशालय की तरफ से दिया जाने वाला संस्कृत का पेपर क्लास नाइन्थ का पेपर सॉल्व करने वाले हैं। सैंपल पेपर नंबर वन संस्कृत का हम कर चुके हैं, आज हम सैंपल पेपर नंबर टू करेंगे। आ, इसका मार्क्स एटी मार्क्स का होने वाला है, तीन घंटे इसका समय होने वाला है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे एक अपठित गद्यांश दिया गया है जिसे हमें पढ़ना है और उसके बाद उसके आंसर सॉल्व करने हैं। तो अपठित गद्यांश में यहाँ पे देखो एक मायादास नामक व्यक्ति है, उसकी कहानी दी गई है जिसको क्या है, जो जिसके पास खूब धन दौलत है, अच्छे से है। एक दिन वो ऐसी कामना करता है कि धन तृष्णा, इसमें मतलब उसको पैसा का लालच हो जाता है और उसकी वाइफ का प्रिया, मतलब उसकी प्रिया होती है, अच्छी वाइफ होती है और वो चाहता है कि सब कुछ सोने का हो जाए, इस तरह से वो कामना करता है। तो देखता है कि अपने आसपास सब कुछ क्या हो गया है, नींद से उठता है तो सब सब कुछ सोने का लगता है, तो वो एकदम घबरा जाता है और देखता है कि एक सपना ही है उसके लिए ना, क्योंकि हर एक चीज़ सोने की हो जाएगी तब भी काम नहीं चलेगा। तो इसी तरह से एक शॉर्ट में मैंने आपको बता दिया कि ये कहा गया है। अब इसके क्वेश्चन आंसर थोड़ा सा देख लेते हैं। देखो क्या कहा गया, आंसर्स को कहाँ से ढूंढना है, पैराग्राफ से ही ढूंढना है। तो देखो क्या कहा गया, नृपस्य की दृश्य भ्राया आसीत। तो देखो यहाँ पे लिखा गया है प्रिया भराया। तो देखो क्या लिखेंगे हम यहाँ पे, क्या आ जाएगा, प्रिया भारा आसीत। तो एक शब्द में आपको आंसर देना है। नेक्स्ट देखिए नृपय के आसीत, तो नृपय जो था वो कौन था, तो यहाँ पे हो जाएगा मायादास। तो हम लिख देंगे मायादास है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट पूछा है क्या भूत भवेत धारयति समय है, किसके पास में अच्छा वैभव था, तो इसका आंसर भी क्या हो जाएगा, मायादास, क्योंकि ये स्टोरी किसकी है, मायादास की है। तो यहाँ पे भी आंसर क्या हो जाएगा, मायादास। उसके बाद नेक्स्ट देखिए क्या कहा गया, लक्ष्मी मायादास किम अवदत। लक्ष्मी माता जब आए थे, प्रकट हुए थे उसके सपने में, तो उन्होंने क्या कहा था, यहाँ से आंसर आ जाएगा। देखिए फर्स्ट का अहम लक्ष्मी तब आराधने प्रार्थनाएं च प्रसन्न वर वशनम, कि मैं आपकी प्रार्थना से प्रसन्न हुई, तो फर्स्ट का आंसर ये हो जाएगा। सेकंड देखते हैं, धनी नृपस्य का इच्छा आसीत, जो धनी था उसकी क्या इच्छा हुई थी, तो देखो यहाँ से हम लिखेंगे इसका, यहाँ से देखो यहाँ से हो जाएगा एक सेकंड, देखो जो ये क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया तस्य इच्छा आसीत, ये देखो यहाँ से एक सेकंड, यहाँ से देखो हम यहाँ से लिखेंगे सेकंड का आंसर, तस्य इच्छा आसीत ये सर्व स्वर्णम स्यात् एकाद रात्रो इच्छेर निद्राश्यम जगास चयन स्यात्, यहाँ तक आप लिख सकते हैं। क्योंकि उसकी बस रात पूछी गई थी कि इच्छा क्या हुई थी, तो एक रात उसको उसकी इच्छा हुई कि सभी कुछ क्या हो जाए, सोने का हो जाए। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड में क्या कहा गया है, क्या प्रभूत भवेत वैभव धारित, इसमें क्या क्या था उसके पास में वैभव में, तो यहाँ से आ जाएगा आंसर नंबर थ्री, विपुल मित्र मित्र मंडल था, विशाल सैन्य बल, आज्ञाकारिणी मंत्रिमंडल, शुभाज प्रजनन सुंदरानी भवानी प्रिया भारत, एक वर्षीय तन्या, एक यहाँ तक नासीद तक, यहाँ तक हम लिखेंगे नासीद तक, यहाँ तक पूरा ये आंसर हो जाएगा। देखकर ही लिखना है आपको, तो विपुल से लेके यहाँ नासीद तक ये चीज़ें उसके पास में थी। अब हम करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
नेक्स्ट में सबसे पहले क्या कहा गया, सह क्वेश्चन में पूछा गया कि इसका आ, जो शीर्षक है, देखो क्या कहा गया, शीर्षक हमें बताना है। शीर्षक इस कहानी का जो यहाँ पे दी गई है इसका क्या शीर्षक है। देखो शीर्षक में कुछ भी हो सकता है, मोस्टली फर्स्ट लाइन में हमें शीर्षक मिल जाता है, तो माया दास से हो सकता है या धन तृष्णा, उसको धन का लालच हो जाता है, धन तृष्णा हो जा हो सकता है। तो माया दास अगर आप लिख देंगे फर्स्ट लाइन के अंदर मोस्टली आपको क्या मिल सकता है, शीर्षक मिल सकता है। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन the में देखिए क्या कहा गया है, प्रकाशेन इत्य कै शब्द अतः प्रयुक्त। प्रकाश के लिए प्रकाश का पर्यायवाची शब्द क्या है, आलोकेन। प्रीति इति पदस्य विशेषण पद प्रयुक्त। प्रीति के लिए यहाँ पे कौन सा विशेषण शब्द प्रयुक्त हुआ है, तो महती। आप पैराग्राफ में से देखेंगे महती हो जाएगा। उपविष्ट इति पदस्य कृत्यम प्रयुक्त, उपविष्ट के लिए कृत्य पद यहाँ पर क्या हो जाएगा, सह। यह आंसर सही हो जाएगा। विहाय इति पदस्य की पर्याय पदम अत्र प्रयुक्तम। विहाय के लिए यहाँ पे पर्याय पद क्या है, त्वक्ता। त्वक्ता गए आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन में देखो क्या कहा गया है, भवतः नाम वशिष्ठ अस्ति, भवान नवमी कक्षा पढ़ते। भाई आपका नाम वशिष्ठ है, नौवीं क्लास में पढ़ते हैं। भवान प्रथम सत्र परीक्षायाम उत्तम मान प्रवर्तमान इति प्रणम मित्र प्रति पत्र लिखतु। मतलब आपके मित्र के क्या हुए हैं, अच्छे मार्क्स आए हैं मिड टर्म के अंदर, इसी पर आपको उसको एक पत्र लिखना है। तो आइए करते हैं इसका आंसर। इस तरह से हम लिखेंगे, नव दिल्ली प्रिय मित्र रमेश सप्रेम मय भवाम कुशली वयम अत्र सर्वे कुशलिन समय। भी हम सब कुछ यहाँ पे ठीक ठाक है। शुभ समाचार अस्ति, प्रथम सत्र परीक्षा परिणामम आगत की परीक्षा का परिणाम आ गया है। अहम उत्तम परिणाम प्राप्त, मेरे अच्छे नंबर आए हैं। अहम स्वयं कक्षा प्रथम स्थान प्राप्त, प्रथम स्थान मिला है, मतलब प्रथम स्थान आया है। गृह सर्वे पसंद प्रसन्न संति, घर में सभी अच्छे हैं। अहम पुनः लिखे, मैं तुम्हें दोबारा लिखूंगा। सर्वेभ्यः सब नमस्कार आर्व आवा शीघ्र मिलाओ, हम शीघ्र ही मिलेंगे। प्रिय मित्र वशिष्ठ नवमी। तो इस तरह से देखो एकदम सिंपल सिंपल शब्दों के साथ में आपको लिखना है, एक स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। जिस तरह से हमने हिंदी में लिखा था वैसे ही सिंपल सिंपल शब्दों के साथ में हम इसको लिख सकते हैं, जो जो यहाँ पे इंफॉर्मेशन दी गई है उसी के अकॉर्डिंग। अब प्रश्न नंबर तीन में देखो क्या कहा गया, एक चित्र दिया गया है, यहाँ पर हम देखते हैं ये चित्र दिया गया है और इसी चित्र को करते हुए यहाँ पे देखो मंजूषास दिए गए हैं, उसका प्रयोग करते हुए आपको ये जो यहाँ पे पाँच या सात लाइनें कितनी लिखी गई है, पाँच लाइनें लिखी गई है, पंच वाक्य आपको यहाँ पर लिखने हैं। तो आइए देखते हैं किस तरह से लिखेंगे। तो देखिए किस तरह से लिखेंगे। यहाँ पे सबसे पहले दो लाइनें तो आप कंफर्म ही कर लीजिए, इत्र चित्रम अस्ति, चित्र सुंदरम अस्ति, ये दो चीजें तो आप हर कोई भी चित्र आएगा उसमें लिख सकते हैं। इदम चित्र अस्ति, चित्र सुंदर अस्ति। चित्र प्रदर्शन कक्ष अस्ति, प्रदर्शन कक्ष का दिया गया चित्र अध्यापक संति, चित्र में एक अध्यापक है। चित्र ध्वनि प्रसार यंत्रम अस्ति, चित्र में ध्वनि प्रसारक यंत्र है। चित्र छात्रा संतरी, बहुत सारे छात्र हैं। चित्र प्रदर्शन पट अस्ति, प्रदर्शन ब्लैक बोर्ड्स में व्हाइट बोर्ड दिया गया है। वार्ता चलती है और उनके बीच में बात चल रही है। तो इस तरह से आप थोड़ा सा जो जो पिक्चर में दिखाया रहे और मंजूषा के साथ मैच करते हुए लिख सकते हैं।
इसके बाद इसके अथवा में एक क्वेश्चन दिया गया है जिसमें क्या कहा गया है कि जन्म दिवस समारोह पर आपको वाक्य लिखने हैं, पांच वाक्य लिखने हैं, मंजूषाज यहाँ पर दिए गए हैं, तो पांच वाक्य जन्मदिन के अवसर पर आपको लिखने हैं। देखते हैं इसका आंसर। देखो किस तरह से लिख सकते हैं। अद्य मम अनुजस्य जन्मदिन समारोह अस्ति, मेरे बड़े भाई का जन्मदिन समारोह अस्ति। स केक कर्तन करोति, वो केक काट रहा है। सर्वे जना प्रसन्नता सन्ति, सभी लोग वहाँ पर खुश है। जन्म दिवसे अनेका जना उपस्थित सन्ति, जन्मदिन पर बहुत सारे लोग, अनेक लोग उपस्थित हैं। उसके बाद देखो इस तरह से लिख सकते हैं हम, जन केकादन केक पदार्थन खाद्यन्ति, सभी जन जो लोग हैं वो केक खा रहे हैं। अस्मिन अवसरे जना नृत्यन्ति, इस अवसर पर कुछ लोग नाच डांस कर रहे हैं, नाच रहे हैं। अस्माक जन्मदिन दिन वर्षे एकार गच्छति, हमारा जो जन्मदिन है वो वर्ष में एक बार आता है। अहम अति प्रसन्नम अस्मि अस्मि, मतलब मैं बहुत ज़्यादा प्रसन्न हूँ। मतलब देखो ये क्या कहा गया भाई, अपने भाई की बात की गई है यहाँ पर। क्या कहा गया कि भाई जन्मदिन एक बार आता है और हम सभी प्रसन्न हैं। तो इस तरह से आप कुछ भी लाइनें यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। अब हम करते हैं next question, question number four, जिसमें अनुवाद करना है। यहाँ पर वाक्य दिए गए हैं जिसमें हमें क्या करना है, संस्कृत में अनुवाद करना है कि मैं बाजार जाता हूँ, बालक बंदर से डरता है, वह हमारा मित्र है, परिश्रम से ही सफलता मिलती है, हम सब संस्कृत पढ़ते हैं, देव गाने में कुशल है। तो देखो किस तरह से लिखेंगे, मैं बाजार जाता हूँ, अहम विपणन गच्छामि, ठीक है। बालक वानरम भयभीत भवति, बालक क्या करते हैं, बंदरों से डरते हैं। स अस्काम मित्रम अस्ति, वह मेरा मित्र है। परिश्रमेण सफलता प्राप्ते, परिश्रम से सफलता प्राप्त होती है। वयम सर्वे संस्कृत अध्ययन, हम सभी संस्कृत पढ़ते हैं। देव गायने निपुण अस्ति, जो देव है वो गायन में निपुण है। तो ये इसके संस्कृत के अनुवाद करना था। तो आप एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसका। देखो इस तरह से आप एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए जिससे कि आपके आंसर जो है वो आप अच्छे से समझ के इसको लर्न कर सके। अब हम नेक्स्ट सेक्शन कर रहे हैं, सेक्शन गै हमने स्टार्ट कर दिया है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में देखिए यहाँ पे क्या कहा गया है, संधि विच्छेद करना है या फिर क्या है यहाँ पर कुछ संधि, या तो संधि विच्छेद करना है या संधि पद करना है। तो सबसे पहले देखो क्या है, श्रेष्ठ, तो हम यहाँ पे लिखेंगे, एक सेकेंड देखो इसको किस तरह से लिखेंगे हम, श्रेष्ठी, तो यहाँ पे देखो ई है तो हम ये क्या कर देंगे, यहाँ पे यह हो जाएगा, ये श्रेष्ठ है क्या हो जाएगा, देखो धीरे धीरे छोटा छोटा लिखते हैं थोड़ा सा, जिससे कि आपको समझना थोड़ा सा आसान हो जाए। इस तरह से लिखेंगे तो फर्स्ट का क्या हो जाएगा, श्रेष्ठ याह, ठीक है। उसके बाद सेकंड क्या है, देवो अपि, तो हम इसे इसको किस तरह से लिखेंगे, दे वपी, वपी कर देंगे इसको, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे ओ और ए की मात्रा है इसलिए। उसके बाद पुरुषा उपार्जित, हम क्या लिख देंगे इसको, पुरुष प्लस उपार्जिता, उपार्जिता, ठीक है, इस तरह से। उसके बाद यच्छेदा, तो ये यत, यथा प्लस इच्छा, तो हम किस तरह से लिखेंगे इसको, ये पहले वाले हटा रही हूँ, ठीक है। अब देखो इसको किस तरह से लिखेंगे, यथा प्लस इच्छाया, ये हो जाएगा इसका, ठीक है। उसके बाद स्नान अर्थम उपकरणम, ये देखो सबको मिक्स करना है, इकट्ठा करना है, इसका संधि पद बनाना है, तो हम लिखेंगे स्नान, स्नाना, ये ये न और ए मिलके स्नाना अर्थमम करणम हो जाएगा, ये इस इस तरह से हो जाएगा, ठीक है। थोड़ा सा ध्यान से, इसको हमने यहाँ मिला दिया, इसको हमने यहाँ मिला दिया। अब हम करते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट प्रश्न नंबर सिक्स देखिए क्या कहा गया है। प्रश्न नंबर सिक्स में आपको क्या करना है, केवल आपको क्या करना है, रिक्त स्थान में कर, क्या आएगा वो बताना है। देखो अग्नि डैश न दहती, तो यहाँ पे आत्मन आ जाएगा, क्या आ जाएगा, आत्मनम, ठीक है। अग्नि न, अग्नि आत्मनम न दहती, आत्मा को नहीं जला पाती है अग्नि। राजधर्मणे विहीन डैश नश्यति, तो यहाँ पे आ जाएगा राजा, क्या आंसर यहाँ पे आ जाएगा, रा, राजा जो, जो राजा है क्या है, राजधर्म को विहीन नहीं हो सकता है। मानसी वाची क्रियायाम च डैश समाना समानता भवती, तो थर्ड में आ जाएगा विदुषाम, थर्ड में क्या आ जाएगा, विदुषाम। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में डैश क्या कहा गया, सज्जनाम आदर कुर्वन्ति, भी सज्जनों का आदर कौन करता है, तो यहाँ पर आ जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्ड में आएगा भवंतः, क्या आ जाएगा, भवंतः, ठीक है। उसके बाद बालके उचित हस्यते, तो गच्छता, यहाँ पे क्या आ जाएगा, गच्छता, क्या आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, क्या आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर सेवन में देखते हैं हमें यहाँ पे क्या करना है, क्रियापद देखना है कि कौन सा सही है। सबसे पहले राधा, राधा बाल ग्रह नयति, क्या आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा। वयम मिलित्वा प्रश्न पश्याम, क्या हो जाएगा, पश्याम से आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा। त्वम पुत्र, त्वम पुस्तक पठामी, सॉरी त्वम पुस्तक पठा, पठसी, सॉरी पठसी आएगा यहाँ पर, पठसी। नेक्स्ट देखिए अम्बा स्वादिष्ट भोजनम पचेत, ए आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए सिक्स्थ में अहम वेदान जाननी, क्या आ जाएगा, अहम वेदान जानमी, एक सेकेंड क्या हो जाएगा यहाँ पे, अहम वदाम जानमी, खे आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर एट देखिए क्या कहा गया, कारक विभक्ति को हमें बताना है। तो सबसे पहले देखो क्या है, बाले डैश न प्रमद्यम, तो बाले सत्यात, क्या ए आंसर जो है वो यहाँ पे सही हो जाएगा। परिश्रमी मनुष्य डैश एम विशति, जो परिश्रमी मनुष्य होता है कर्माणि, से आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, उस पर विश्वास करता है कि प्रयोजनम मूर्ख पुत्रेण, मूर्ख पुत्रेण यहाँ पे सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर में देखिए डैश निकषा एक देवालय शोभते, तो विधालयम क्या आ जाएगा, विधालयम, ए आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा। राम डैश अलम, तो शत्रुभ्य, यहाँ पे क्या हो जाएगा, शत्रुभ्य।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन। यहाँ पे हमें क्या करना है, संधि विच्छेद बतानी है कि कौन सा सही है। क्वेश्चन नंबर नाइन में देखते हैं, बुद्धिमती विहस्य अवदत, तो विहस्य, विहस्य में यहाँ पे देखो क्या हो जाएगा, गै सही हो जाएगा, वी प्लस हस प्लस लप्य। उसके बाद कृत्वा, क्र प्लस कत्वा में हमें बताना है कि किस तरह से होगा, तो ख आंसर कृत्वा, जब साउंड करते हैं तो देखो बोलने में पता चल जाता है कृत्वा। उसके बाद नेक्स्ट है यहाँ पर पठितुम, पठितुम तो पट प्लस तुमिन, यहाँ पे क्या हो जाएगा, पट प्लस तुमिन। उसके बाद गत्वा, गै आंसर सही होगा, गै गम प्लस कत्वा, देखो थोड़ा सा गम प्लस कत्वा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं हम यहाँ पे हमें क्या करना है। यहाँ पे संस्कृत सौ तक संस्कृत आप अच्छे से याद कर लीजिए क्योंकि हर बार लगभग पूछी जाती है। तो सबसे पहले चार को हम क्या कहते हैं, चत्वार, ये आपको सबको पता होगा। उसके बाद अठारह को अष्टादश, क्या कहा जाता है, अष्टादश। उसके बाद सात को सप्त कहते हैं। उसके बाद देखो क्या कहा गया है, तेरह, तेरह को त्रयोदश कहते हैं, त्रयादश। उसके बाद दिया गया है बारह, बारह मतलब द्वादश। ये तो बहुत छोटी ही गिनती उन्होंने पूछ ली है, तो ये बीस तक तो एकदम अच्छे से आने चाहिए, बाकी सौ तक करेंगे तो और भी अच्छे से नंबर आपके आ जाएंगे। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कहा गया, क्वेश्चन नंबर इलेवन में क्या कहा गया, हमें उपसर्ग और संयोजन अगर है तो हमें उपसर्ग निकालना है इसके अंदर। तो देखो सबसे पहले क्या हो जाएगा, निर्गच्छत, क्या हो जाएगा यहाँ पे, निर अलग आ जाएगा, निर क्या है इसका उपसर्ग आ जाएगा, और आगच्छत, आगच्छत यहाँ पे मूल शब्द हो जाएगा। उसके बाद में निस सार्तु, तो क्या हो जाएगा, निस यहाँ पे क्या हो जाएगा, उपसर्ग हो जाएगा, और सार्तु यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसका मूल शब्द हो जाएगा। प्रत्ययवदत, तो प्रति, प्र, प्रत्यय कुछ नहीं होता है, प्रति होता है, प्रति प्लस अवदत, अवदत, ठीक है। उसके बाद में विषयते, तो देखो इन दोनों को जोड़ दो, क्या बनेगा, विषयते, विषयते, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है अनुकरोति, तो ये क्या बन जाएगा, सीधा सीधा इन दोनों को जोड़ना है हमें, क्या बनेगा, अनुकरोति। ये इसका जब प्रत्यय और सब ये उपसर्ग में अलग करना हो या जोड़ना हो तो बड़ा आसान होता है, फटाफट हो जाता है, तो अनुकरोति। नेक्स्ट देखते हैं question number twelve. Question number twelve में हमें क्या करना है, यहाँ पर आ, जो फिलिंग द ब्लैंक्स है, रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। यत्र नार्यस्ते पूज्यते रमन्ते तत्र देवता, तो जहां यत्र आता है वहां पे तत्र आता है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, तत्र हो जाएगा। यहाँ पे हम क्या कर देंगे, तत्र कर देंगे, शनि नहीं आएगा। यदा मेघा गर्जन्ति तदा वृष्टि भवती, जहां बादल गरजते हैं वहां पर बारिश होती है, तो यहाँ पे तदा आ जाएगा वृदा, जहां पे यदा आता है वहां पर तदा भी आता है। उसके बाद सोमवार शव भवस्ती, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, सोमवार श्व भवस्ती, एक सेकेंड, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, श्व है नहीं आएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, डैश क्रिया न विद्यति, कोई भी क्रिया अचानक नहीं होती तो सहसा अनुधा नहीं आएगा। कोलाहल डैश कुरु, कोलाहल माँ कुरु, यहाँ पे क्या हो जाएगा, जो ट्वेल्व का फिफ्थ है इसमें माँ आ जाएगा, नूतन नहीं आएगा, ठीक है। तो ये आंसर देखो मैं एक बार टिक कर देती हूँ, तदा, दा, श्व, सहसा और माँ, ये आंसर इसके क्या हो जाएंगे, सही हो जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में हम करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का। देखो अब यहाँ पे आपके जो बुक है उसमें से दिया गया है पैराग्राफ ये, और उसी से रिलेटेड क्वेश्चन है। तो आइए हम थर्टीन क्वेश्चन करते हैं। सबसे पहले क्या कहा गया है यहाँ पे, देखो क्या कहा गया, वृद्धा स्त्री की दृश्य आसीत। तो वृद्धा स्त्री कैसी थी, निर्धना। तो फर्स्ट का क्या हो जाएगा, निर्धना। निर्धना स्त्री कुत्र निवसंत, निर्धना स्त्री थी जो कहाँ रहती थी, ग्राम में, ग्रामा में। तो क्या आंसर हो जाएगा इसका, ग्राम, हम ग्रामे, सेकंड का आंसर हो जाएगा। थर्ड में देखो, वृद्धा की दृश्या दुहिता आसीत, वृद्धा की दृश्या दुहिता आसीत। तो देखो दुहिता ढूंढो, दुहिता ये देखो ये रहा, तो मनोहरमा विनर्म मनोहर, कैसी थी वो, विनर्म थी और मनोहर थी। तो ये हो जाएगा थर्ड का आंसर। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, देखो क्या कहा गया है यहाँ पे, एक एक वाक्य में आपको आंसर देना है। क्या है, कीच कालांतरण किम अभवत। तो देखो यहाँ पे देखो साफ साफ आंसर दिया गया है इसका। यहाँ से देखो शब्द आप ढूंढो कहाँ पर है, अगर ज़्यादा समझ नहीं आता है आपको तो शब्द ढूंढो। देखो ये रहा, किचित कालांतरण एको विचित्र काक समुदीय तस्या समीप आगच्छत। तो ये हो जाएगा फर्स्ट का आंसर, एक लाइन में आपको देना है। नेक्स्ट देखिए, दुहिता की दृश्य आसीत, दुहिता किस तरह से आपको नजर आ रही थी, तो यहाँ पे देखो यहाँ से हम इसका आंसर लिखेंगे, एक सेकेंड। देखो यहाँ पे लिखा गया है एका दुहिता विनर्म मनोहर चासी, तो ये सेकंड का आंसर हो जाएगा एका दुहिता विनर्म मनोहरा आसीत। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कहा गया है, देखो वृद्धा पुत्री किम आदि दश, वृद्धा की पुत्री क्या करती थी, तो यहाँ से देखो यहाँ से आप लिख सकते हैं पुत्री आदिशित, यहाँ से देखो ये रहा दिया गया है, ये देखो ये ये वाली लाइन एका स्थला तंडुला निक्षित पुत्रीम आसीत, तो ये हो जाएगा थर्ड क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट देखो क्या कहा गया है यहाँ पर, यहाँ पर हमें क्या करना है, इसका संधि क्वेश्चन के एक एक लाइन के आंसर देने हैं। अनुच्छेद नवस्य इति क्रिया पदम कृत पदम अस्ति, इसकी हमें क्रियापद बताना है कि क्या हो जाएगा, तो स्त्री, फर्स्ट का आंसर क्या हो जाएगा, स्त्री। नेक्स्ट दुहिता विनर्म अनुपदम विभेषण, विभेषण इसमें विशेषण क्या है, तो विनर्म दुहिता की क्या हो जाएगी, विशेषण हो जाएगी, ठीक है। अस्मिन अनुच्छेद धनवती इति पदस्यम क्या विप्र आगच्छत, तो धनवती की यहाँ पे आपको क्या बताना है, विलोम शब्द बताना है, तो क्या हो जाएगा, निर्धना। इसमें पैराग्राफ में आया भी है तो हम लिख देंगे निर्धना। हाँ, अब करते हैं question number fourteen. Question number fourteen में एक श्लोक दिया गया है जिसे रीड करना है, उसके आंसर हैं, तो आइए देखते हैं इसके आंसर्स हम यहीं से देखते हैं। तो सबसे पहले देखो क्या करना है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में देखो क्या कहा गया है, केशाम मित्र आरंभ भवंती, किस कैसे मित्र की क्या है आरंभ भुवती, तो इसमें हो जाएगा खलाना। हाँ देखो यहाँ पे दिया गया है खलाना, देखो खल सजना दिया गया ना, तो आप इस तरह से लिखेंगे खला नाम, खलानाम इस तरह से कर दीजिए उसको, चेक ऊपर बिंदी लगा दीजिए। केशाम मित्र पश्चात वृद्ध मिति भवती, तो यहाँ पे सज्जनाना आ जाएगा, यहाँ पे क्या आ जाएगा, देखो ये दिखा गया है सज्जनाम, तो ये हो जाएगा सेकंड का आंसर, ठीक है। ये किसका हो जाएगा, सेकंड का। थर्ड में क्या है, खल सज्जनाम मित्र की भवे भवती, तो भिन्ना, देखो ये लिखा हुआ थर्ड का आंसर। ये देखो पैराग्राफ में से आपको आंसर ढूंढने हैं, जहां से थोड़ा थोड़ा मैच करता है वो आंसर लिख सकते हैं। तो फर्स्ट का आंसर देखो खलनाम हो जाएगा, सेकंड का आंसर सजनाम हो जाएगा, थर्ड का भिन्ना हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, एक एक शब्द में आपको आंसर देने हैं। देखो क्या कहा गया है शब्द में, दिनस्य पूर्वधेयम केशाम मित्र भवती, तो केशाम की जगह आपको कैसा आ जाएगा, खलानाम। क्या लिख देंगे आप, खलानाम, ठीक है, फर्स्ट में ये आ जाएगा। सेकंड, दिनस्य अपराधछावे केशाम मित्र भवती, तो कैसा यहाँ पे केशाम की जगह क्या लिखेंगे, सज्जनाम। क्या लिखेंगे, सज्जनाम, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, सज्जनाम मित्र की भवती, तो देखो यहाँ पे यहाँ से आंसर लिखेंगे कि किस तरह से होना चाहिए सज्जनाम का मित्र। तो यहाँ से देखो इसका आंसर लिखेंगे लघ्वी पूर्वा वृद्धि धमती तय पश्चात, तो ये हो जाएगा थर्ड का आंसर, ठीक है। अब हम करते हैं इसके आगे के क्वेश्चन। देखो क्या कहा गया है इसके आगे में, श्लोक लघ्वी इत प्रत्यय विपरीत की प्रयुक्त, हमें यहाँ पे क्या करना है, पद देखना है, इसका विपरीत पद क्या हो जाएगा, तो लघ्वी का विपरीत हो जाएगा खलानाम। क्या लिखेंगे हम, देखो खलानाम है, ठीक है। अत्र भवती क्रियापदम अस्ति, यहाँ पे क्या है, एक सेकंड देखो क्या कहा गया है यहाँ पे, हम यहाँ से क्वेश्चन कर रहे थे श्लोक, एक सेकंड देखो क्या कहा गया, श्लोके लघ्वी इति पदस्य प्रिव्य प्रयुक्तम, तो इस देखो फर्स्ट का आंसर जो स का फर्स्ट में यहाँ पर हो जाएगा वृद्ध धमती, वृद्धिमती, फर्स्ट का आंसर हो जाएगा वृद्ध धमती। सेकंड देखो क्या कहा गया है, दिनस अत्र भवती इति क्रियापदम पदस्य कर्ता क्या, इसका क्रियापद क्या है भवती का, तो मैत्री आ जाएगा यहाँ पे। थर्ड में देखिए सज्जनाम इति पदस्य विप्रिय पदम किम, तो सज्जनाम का विपरीत शब्द क्या हो जाएगा, खलनाम, तो हमने बार बार देखा है खल नाम है हो जाएगा, ठीक है। इसके देखो नेक्स्ट देखते हैं question, question number fifteen. Question number fifteen में यहाँ पे एक नाटक दिया गया है, उसी से रिलेटेड क्वेश्चन है, तो आइए देखते हैं। सबसे पहले क्या कहा गया है यहाँ पर, मातांसे कस्य आवश्यकता भवती, किसकी आवश्यकता हुई थी माता को, तो देखो यहाँ से आ जाएगा, ये देखो यहाँ पे लिखा गया है, हम यहाँ पे वैसे तो आ जाएगा दुग्धस्य आ जाएगा, लेकिन हम इसमें से आंसर ढूंढ के आपको देखते हैं कि देखो जहाँ पे ये देखो आवश्यकता भवती, तो यहाँ पे दुग्धस्य। क्वेश्चन ढूंढो, पैराग्राफ में से लर्न करने की जरूरत नहीं है, पैराग्राफ में से ढूंढो और सीधे सीधे आंसर होते हैं। तो फर्स्ट में क्या आ जाएगा, दुग्धस्य। सेकंड क्वेश्चन देखो क्या कहा गया है, एम क्रमेण कानी व्यतानी, तो व्यतानी देखो यहाँ पे कहीं पे भी आपको दिखेगा तो उससे रिलेटेड आपका आंसर हो जाएगा। तो देखो अहम क्या यहाँ पे दिया गया है तो उसको हम देखते हैं। यहाँ पे देखो साफ साफ लिखा गया है, देखो कितने दिनों तक था, सप्त दिनानी। तो देखो यहाँ पे सप्त दिनानी व्यतानी। देखो इस तरह से आपको आंसर ढूंढने हैं, जहाँ पे आगे पीछे के शब्द मैच कीजिए और अपना आंसर लिख दीजिए, तो सप्त दिनानी आ जाएगा। थर्ड क्वेश्चन देखो क्या कहा गया, चंद कस्या बहु सेवा करोति, तो चंद किसकी सेवा कर रहा था, तो धेनु की, गाय की सेवा कर रहा था। तो देखो यहाँ पे देखते हैं हम चंद कस्या, ये देखो माते से यहीं पे ढूंढेंगे हम आंसर कि कहाँ पर है। तो देखो यहाँ पे ये रहा धेनु, देखो किसकी सेवा, बहुत सेवा करता था, बहुत सेवा, देखो लिखा गया बहुत सेवा करोती तो धेनु। तो देखो एक बार यहाँ पे बता देती हूँ, फर्स्ट का आंसर ये हो जाएगा, सेकंड का शब्द दिनानी और थर्ड में धेनु हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट देखो क्या है, कस्या कृपा तू चंदन धनिको भविष्यति, कस्या कृपा तू चंदन धनिको भविष्यति। तो देखते हैं इसके अंदर इसका आंसर देखो क्या हो जाएगा यहाँ से, फर्स्ट का आंसर देखो, तब कृपा तू तू अहम धनिक भविष्यामि, मतलब तू और अमीर हो जाएगा, तो ये हो जाएगा फर्स्ट का आंसर। सेकंड में देखो क्या कहा गया, दुग्ध कदा सुरक्षिति न भविष्यति, दुग्ध कब भविष्य मतलब वो नहीं होगा, तो इसका आंसर देखो यहाँ से हम लिखेंगे, यहाँ से यदि से लिखो, देखो यदि प्रतिदिन दोहन करोमि तहम दुग्ध सुरक्षितम न तिष्ठति, ये सेकंड का आंसर हो जाएगा। उसके बाद थर्ड में देखो क्या कहा गया है, मल्लिका साचार्य किम अवदत, क्या कहा था उसने, तो यहाँ से मल्लिका साचार्य एवं एम धम धर्म यात्रा त्रिकतम प्रियतम किम है, ये हो जाएगा थर्ड का आंसर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसके देखो नेक्स्ट में क्या कहा गया है, यहाँ पे स पार्ट में क्या कहा गया है, तव कृपा तु अहम धनिक भविष्यामि अहम विशेषणम पदम, विशेषण पद क्या है यहाँ पर, धनिक, धनिक यहाँ पे क्या हो जाएगा, विशेषण पद हो जाएगा। स्वयं गो इति पदस्य क्या पर्याय शब्द है, तो गो मतलब कि गाय की बात हो रही है, धेनु यहाँ पे क्या आ जाएगा, धेनु, इसका पर्याय शब्द हो जाएगा। नेक्स्ट नृपस्य इति पदस्य विप्रिय पदम की आगच्छनम, तो विप्रिय का क्या हो जाएगा, प्रविश्य, हम लिखेंगे प्रविश्य, ठीक है। उसके बाद अब रेखांकित शब्दों को हमें क्या करना है, इसको हमें प्रश्न बनाना है, तो आइए करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में। देखो सबसे पहले हमें जो अंडरलाइन है वहां पे सिर्फ क्वेश्चन मार्क लगाना है। तो दरिद्रता, मधुवर्चने दरिद्रता न भवती, तो का फर्स्ट में क्या आ जाएगा, का, मधुर वचने का न भवती। नेक्स्ट में राम मकराले सेतु बंधन, तो यहाँ पे कुत्र, सेकंड में क्या आ जाएगा, कुत्र। थर्ड देखिए आत्मन प्रतिकूलानी परेशा न सचरान, तो परेशा तो केशाम, यहाँ पे क्या हो जाएगा, केशाम है, तो परेशाम है वहां पे केशाम है हो जाएगा। उसके बाद विद्याहीन नर्म सभायाम न शोभते, विद्याहीन की दृश्य है, तो विद्याहीन की जगह क्या आ जाएगा, की दृश्य। एक सेकंड उसको सही लिखती हूँ मैं, की दृश्य, ठीक है। उसके बाद में प्रिय वाक्य प्रदाने सर्वे तुष्यंती जान, तो केन यहाँ पे क्या आ जाएगा, नेन है ना पीछे, तो क्या आ जाएगा, केन सर्वे तुष्यति जानवत है। अब हम करते हैं question number seventeen. Question number seventeen में देखो क्या कहा गया, एक पैराग्राफ, ये एक श्लोक दिया गया जिसे हमें यहाँ पे अपने जो ये हम ये कहेंगे जो मंजूषास दिए गए हैं इससे इसको कंप्लीट करना है। तो देखो किस तरह से कंप्लीट करेंगे। सबसे पहले फर्स्ट में आएगा, देखो लिपि यहाँ से इस तरह से देखो करते हैं, लिपि यहाँ से हमने कट कर दिया, उसके बाद में ज्ञान यहाँ से कट कर दिया, वीणा यहाँ से कट कर दिया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखो क्या आ जाएगा, सबसे पहले यहाँ पे क्या आ जाएगा, अगर हम देखते हैं तो एक सेकेंड देखो, देखो किस तरह से करेंगे हम। सबसे पहले लिपि, देखो लिपि से हमने क्या कर दिया, लिपि ये कट कर दिया। उसके बाद में अब ज्ञान है, ज्ञान से ज्ञान को कट कर दिया, बिना से हमने बिना को कट कर दिया, और केवल देखो केवलम से केवलम, तो यहाँ पे क्या बचा, अक्षर, तो पहले में क्या हो जाएगा, अक्षर, ठीक है। सेकंड देखो, सेकंड में क्या होगा, वशे, है ना, वशे देखो यहाँ से आ रहा है, वशे यहाँ पे आ गया। उसके बाद अब सेकंड में हम क्या करेंगे, यहाँ पे तपो भी हमारे पास में क्या बच गया, तपो भी बच गया, तो सेकंड में तपो भी आ जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट देखो, यदि विद्या दे विद्या, नेक्स्ट थर्ड में तो वश्य आ ही जाएगा, देखो ये रहा वश्य, तो थर्ड में क्या हो जाएगा, वश्य हो जाएगा। थोड़ा जो वर्ड आता जाए उसे कट करते जाओ, एक बार फिर समझा देती हूँ। देखो किस तरह से, पहले देखो लिपि आया तो हमने ये लिप्या कट कर दिया इसे, ठीक है, ये लिप्या कट हो गया। उसके बाद ज्ञान आया, इसको ज्ञान कट कर दिया, इनके बीच में क्या है, अक्षर, तो देखो थोड़ा सा दिमाग लगाओ, इसको अक्षर हो गया। उसके बाद में देखो यहाँ पे बिना केवलम ये कट कर दिया हमने। उसके बाद एम, ये देखो ए के साथ में आ गया, यदि यहाँ, यदि यहाँ से शुरू होगा तो अब क्या बचा है, तपो भी, तो सेकंड में क्या हो जाएगा, तपो भी। उसके बाद यहाँ से देखो थर्ड में तो विषय अपने आप ही आ जाएगा, विषय अपने आ जाएगा थर्ड के अंदर, ठीक है, विषय थर्ड में हो जाएगा। अब नेक्स्ट में करते हैं, देखो नेक्स्ट में भी यहाँ पे एक श्लोक दिया गया है जिसे हमें कंप्लीट करना है। यहाँ पे क्या दिया गया, वर्क वाक्य दिए गए हैं जिसे मिलाकर हमें क्या करना है, इसको कंप्लीट करना है। तो जैसे कि फर्स्ट, यहाँ पे फर्स्ट में आएगा ध्रे, धे, हे विद्वान रावण त्वे परेशा स्त्री हरण रूप पापात स्वदुर्व्यम निर्वत यत है धैर्यवत, क्या आ जाएगा, धैर्यवंत है जना तादश कर्माणि न कुर्मु, यहाँ पे क्या आ जाएगा, कुर्यु, ये सेकंड का आ जाएगा, यानी जन कीर्ति अपकीर्तम करोति, लोग क्या करेंगे, आपकी अपकीर्ति करेंगे, तो यहाँ पे ये हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं हम यहाँ पर क्वेश्चन, यहाँ पर देखो क्या दिया गया है आपको, आठ वाक्य दिए गए हैं, आठ सेंटेंस दिए गए हैं, जिसको आपको क्या करना है, सीक्वेंस में लगाना है। तो सीक्वेंस में किस तरह से लगाएंगे, तो सबसे पहले देखो क्या हो जाएगा, फोर, सबसे पहला पहले नंबर पे आएगा फोर्थ सेंटेंस, ठीक है। उसके बाद सेकंड नंबर पे आएगा सेवन्थ, ठीक है। उसके बाद थर्ड पर आएगा फर्स्ट, ठीक है। उसके बाद सिक्स आएगा फोर्थ पर, ये मैं इसे बता देती हूँ, आप अच्छे से इसको कर लीजिएगा। फिर आएगा, एक सेकेंड, यहाँ पे थर्ड करना था, यहाँ पे फोर्थ करना था, ठीक है। उसके बाद में फिफ्थ आएगा थर्ड पर, ठीक है। उसके बाद में सिक्स्थ आएगा फिफ्थ पर, उसके बाद सेवन्थ आएगा एट्थ, एट्थ आएगा सेवन्थ पर, और सेकंड आपका आएगा, एट्थ आएगा आपका सेकंड पर। थोड़ा सा कंफ्यूजन है, देखो पहले फर्स्ट आएगा, तो कलर चेंज कर देते हैं जिससे ईजी हो जाएगा। फर्स्ट आएगा, फिर ये वाला आएगा, फिर थर्ड वाला आएगा, फोर्थ, फिर फिफ्थ वाला आएगा, फिर सिक्स्थ वाला, सेवन्थ वाला, एट्थ वाला। तो इस तरह से आपका पूरा ये लाइन बन जाएगी। इसको करना किस तरह से, इसी सीक्वेंस में करने की कोशिश कीजिएगा। अब क्वेश्चन नंबर 18 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 में देखो फर्स्ट में क्या आ जाएगा, कलिंदना अंजयाताम तेरे समीर वहते, तो यमुना। हाँ, फर्स्ट में क्या आ जाएगा, यमुना। सेकंड में सलील क्या हो जाएगा, जलम हो जाएगा। थर्ड में क्या कहा गया, अनिंदता क्या हो जाएगा, प्रसन्ना हो जाएगा। नेक्स्ट देखो क्या कहा गया है, उसके बाद नेक्स्ट में क्या कहा गया है, अलिनाम। अलिनाम यहाँ पर क्या हो जाएगा, भ्रमणाम। गया आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा। उसके बाद हमें क्या करना है, मैचिंग करनी है। तो मैचिंग में देखो सबसे पहले चक्षु मतलब नेत्र होते हैं, तो चक्षु का क्या हो जाएगा यहाँ पर, नेत्र हो जाएगा, फर्स्ट हो जाएगा। उसके बाद पंकजम, पंकज मतलब सरोज हो जाएगा, कमल जिसे कहा जाता है। थर्ड सरिता मतलब कि हो जाएगा तटेनी, तो ये हो जाएगा थर्ड का। और उसके बाद नीरम, नीरम यहाँ पे हो जाएगा सलीलम मतलब जल, ये हो जाएगा चार का। तो गाइज यहाँ पे हमारा जो सैम्पल पेपर है वो कंप्लीट होता है। आपको मेरे चैनल पर सभी सब्जेक्ट के सैम्पल पेपर मिल जाएंगे, आप वहां से अच्छे से तैयारी करके अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं। इसके अलावा इंस्टाग्राम पर भी मेरा पेज है स्मार्ट स्टडी टेन के नाम से, आप उसको भी फॉलो कर सकते हैं। वहां पे आपको आंसर की शॉर्ट में और सैम्पल पेपर भी शॉर्ट में मिल जाएगा। S M A R underscore T S T U D Y one zero, इसको भी आप फॉलो कर लीजिए, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन जल्दी से और शॉर्ट में आपको मिल सके। अपने दोस्तों के साथ में सैम्पल पेपर ज़रूर शेयर कीजिएगा, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की हेल्प हो सके, आपकी फ्रेंड्स की हेल्प हो सके और सबके अच्छे मार्क्स आ सके। थैंक यू गाइज. और कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you guys. इसके अलावा अगर कहीं कुछ क्वेश्चन में दिक्कत आती है, किसी टॉपिक में दिक्कत आती है, तो आप वो भी कमेंट करिएगा। आपको आंसर्स की भी क्वेश्चन पेपर से पहले आपको इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हर एक सब्जेक्ट की और आंसर्स की भी आपको वहाँ पे मिल जाएगी। आप अच्छे से तैयारी करिएगा और जिससे कि अच्छे अच्छे नंबर आ सके। आपके हर एक सब्जेक्ट का सैम्पल पेपर मैंने आप लोगों के लिए बना दिया है, दोनों ही है, फर्स्ट एंड सेकंड दोनों ही सैम्पल पेपर हर एक सब्जेक्ट के हैं। अगर आपको वो सैम्पल पेपर नहीं मिलते हैं तो मैंने एक वीडियो बनाया है जिसकी जिसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने सारे के सारे वीडियो का लिंक डाल दिया है और उस पर लिख दिया है कि कौन सा वीडियो है उसके अंदर, तो आप वहाँ से क्लिक करके भी आप आंसर अपने जो सैम्पल पेपर है वहाँ से चेक कर सकते हैं। Thank you guys.